जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, कभी भी आप कोई भी शेयर कन्वर्जेशन किसी के साथ भी करेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है, क्या भाव है? गुजराती में हम कहें तो શું भाव છે। दोस्तों, यहाँ पे ही सारा बंटाधार हो जाता है। दोस्तों, किसी भी कंपनी में निवेश करने के लिए शेयर का प्राइस आपका लीस्ट कंसर्न होना चाहिए। शेयर के प्राइस से आपके लॉन्ग टर्म के आउटलुक पे कोई भी चेंज नहीं होना चाहिए। फिर भी दोस्तों, मेजोरिटी इन्वेस्टर यहाँ पे ही अपना फोकस रखते हैं कि शेयर का भाव क्या है, पचास रुपए का शेयर है या पाँच सौ का शेयर है या पाँच हजार का शेयर है। और यहाँ पे ही अच्छी अच्छी कंपनियों में वो निवेश नहीं करते हैं और पेनी शेयर, कचरा शेयर जिसे कहते हैं, वहाँ पे वो ज़्यादा निवेश करते हैं क्योंकि शेयर का भाव वहाँ पे उनको कम दिखता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में पांच ऐसे बेसिक फैक्टर के बारे में चर्चा करेंगे जिस पे आपको फोकस करना चाहिए और शेयर के भाव पे आपको फोकस नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ये जो पांच फैक्टर हैं हम पर्सनली भी ट्रैक करते हैं हमारे रिसर्च के अंदर, कौन सी कंपनी अच्छी है, कौन सी कंपनी अच्छी नहीं है। ये पांच फैक्टर के आधार पे हम डिसाइड करते हैं, जिसे हम कहते हैं MAP Factor. तो इसके बारे में वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे, क्या है ये हमारा MAP Factor और कैसे ये आपको लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएशन में सहायता कर सकता है, स्टॉक आइडेंटिफिकेशन में सहायता कर सकता है, इसके बारे में हम वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो अनुरोध रहेगा दोस्तों आप सभी से कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और इम्पोर्टेंट वीडियो है, कोई शेयर के बारे में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, शेयर कैसे एनालाइज करना है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, परिवारजनों के साथ। और दोस्तों, अगर आपने अब तक investment mantra चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं अनुरोध करूंगा आपसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट उससे हमें बहुत ही सपोर्ट मिलता है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आगे बढ़ें उससे पहले आपके स्क्रीन पे एक डिस्क्लेमर आ रहा है। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए हम तैयार कर रहे हैं, कोई भी स्टॉक रिकमेंडेशन हम नहीं दे रहे हैं। किसी भी शेयर में निवेश करने से पहले आपको अपना जोखिम समझना है और अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लेके ही आपको निवेश करना चाहिए। दोस्तों, चक दे इंडिया नाम की एक मूवी आई थी, उसमें कबीर खान जो कोच थे उनका एक बहुत ही फेमस डायलॉग है और वो है, मुझे स्टेट के नाम ना सुनाई देते हैं ना दिखाई देते हैं, सिर्फ मुझे दिखाई देता है वो है इंडिया। और दोस्तों, as a long term investor आपका भी यही स्टेटमेंट होना चाहिए कि मुझे शेयर के भाव ना दिखाई देते हैं ना सुनाई देते हैं, सिर्फ एक ही चीज मुझे दिखाई देती है, वो है कंपनी का धंधा।
दोस्तों, हमें एज ए इन्वेस्टर कंपनी के धंधे से मतलब है कंपनी क्या बिजनेस कर रही है, वो पाँच सौ रुपये का शेयर हो या पाँच हज़ार का शेयर हो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो ये एक गोल्डन स्टेटमेंट है, आप लिख के रखिएगा कि आपको शेयर के भाव से कुछ लेना देना नहीं है, ये हमेशा आप याद रखिएगा। तो दोस्तों, चर्चा करते हैं हमारे MAP Factor के बारे में। मैप मतलब क्या है? M A three P, P P P, ये है हमारा MAP Factor. पांच अलग-अलग ऐसे फैक्टर हैं जो शेयर के भाव नहीं है, उसके अलावा के इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिस पे आपको पहले फोकस करना चाहिए। तो स्टॉक का प्राइस नहीं देखना है, हमें हमारा ये MAP Factor पे ध्यान देना है। तो वीडियो में इसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों आगे बढ़े उससे पहले फिर से अनुरोध रहेगा कि वीडियो को एक लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहला है दोस्तों MAP Factor में सबसे इंपॉर्टेंट है वो है मार्केट कैप। कई बार आपने सुना होगा, हम जनरली जब भी कोई वीडियो डालते हैं किसी कंपनी पे तो सबसे पहले हम कंपनी की साइज के बारे में चर्चा करते हैं, कंपनी के प्राइस के बारे में चर्चा नहीं करते। तो मार्केट कैप आपको बताता है कंपनी कितनी बड़ी है। सौ करोड़ की कंपनी है, पाँच सौ करोड़ की कंपनी है, पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी है या फिर पाँच लाख करोड़ की कंपनी है। तो ये मार्केट कैप आपको बताता है। शेयर का प्राइस इंडिपेंडेंट लेवल पे कोई मायने नहीं रखता है। अगर आपकी कंपनी का साइज छोटा है तो शेयर का भाव बड़ा हो छोटा हो उससे आपको ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए। दोस्तों रिसेंटली एक वॉच खरीदने हम गए थे, हमने ट्विटर पे भी डाला हुआ है। तो वहाँ पे टाइमेक्स नाम की कंपनी जो हमने वीडियो भी बनाया हुआ है हमारे चैनल पे, तो वहाँ पे उसी वॉच को हमने खरीदा। तो वहाँ पे स्टोर जो मैनेजर था उनसे भी हम चर्चा कर रहे थे, टाइमेक्स के बारे में ही चर्चा कर रहे थे। उनको पता नहीं था कंपनी लिस्टेड है, तो मैंने बताया कंपनी लिस्टेड है। तो उन्होंने सबसे पहले पूछा कितने भाव की कंपनी है। मैं वहाँ पे उनको कंटिन्यूअसली तीन चार बार मैंने मेंशन किया ये पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी है, पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी है, पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी है, और उनका फोकस था एक सौ पचास का भाव, एक सौ पचास का भाव, एक सौ पचास का भाव। यहाँ पे ही मेजर इन्वेस्टर गलती करते हैं। पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी मेरा फोकस एरिया था, एक सौ पचास का भाव मेरा फोकस एरिया नहीं था। तो मार्केट कैप मुझे देखना है कि मेरी कंपनी टाइमेक्स जो, जो हम चर्चा कर रहे हैं पंद्रह सौ करोड़ की कंपनी है, कोई एक्स वाई जेड कंपनी है वो दो सौ करोड़ की कंपनी है, रिलायंस है वो तकरीबन बीस लाख करोड़ की कंपनी है, येस बैंक है तो सत्तर तकरीबन सत्तर अस्सी हज़ार करोड़ की कंपनी है। तो जब आप मार्केट कैप के बारे में चर्चा करना शुरू कर देंगे तो फिर आपके माइंडसेट में ये आएगा कि ये कंपनी जो इतने साइज की कंपनी है, क्या ये कंपनी दस गुना हो सकती है, पचास गुना हो सकती है। ये मार्केट कैप को ध्यान में रख के ही आप डिसाइड कर सकते हैं। जो लोग बोल रहे हैं कि ये पचास रुपये की कंपनी पाँच सौ रुपये की हो जाएगी, उनको पहले पूछिए मार्केट कैप कितना है, उसके बाद ये आप ऐसे कमेंट कीजिएगा। दोस्तों जो हमें फॉलो कर रहे हैं आपको पता होगा तकरीबन दो साल पहले एक कंपनी पे हमने वीडियो बनाया था जिसका नाम था यमुना सिंडिकेट, जैसे कि आप स्क्रीनशॉट में देख रहे हैं।
तेरह हजार रुपये का शेयर का भाव था और हम जानते हैं ज़्यादातर लोगों को वो महंगा लग रहा होता। 400 करोड़ की कंपनी थी, 400 करोड़ की कंपनी यमुना सिंडिकेट, 13,000 का उस समय पे शेयर का भाव था। 2 साल पहले की ही बात है, वीडियो भी आप देख सकते हैं, सर्च करेंगे यमुना सिंडिकेट तो हमारा वीडियो ही आपको शायद दिखेगा, क्योंकि बाकी सारे लोग तो ऐसे वीडियो बनाते भी नहीं हैं। दोस्तों सोचिए आज उस कंपनी के शेयर का भाव कितना है, 60,000 रुपये। तो शेयर के भाव से कुछ लेना देना नहीं है, 400 करोड़ की कंपनी थी, आज यहाँ से अगर आप देखें तो तकरीबन पंद्रह अठारह सौ करोड़ की कंपनी बन चुकी है। तो कंपनी का मार्केट कैप इंक्रीज हुआ है, होल्डिंग कंपनी है, आइजैक हैवी की होल्डिंग कंपनी है यमुना सिंडिकेट, कोई रिकमेंडेशन नहीं है अब, बट एग्जाम्पल के तौर पे 13,000 का शेयर का भाव 60,000 जा सकता है। बट अगर आप भाव पे ही फोकस करेंगे तो आपके लिए अगर आप देखें लॉन्ग टर्म में निवेश करना मुश्किल हो जाएगा। तो हमेशा आपको मार्केट कैप के टर्म में ही कंपनी के बारे में चर्चा करनी है। ये आप बेसिक फैक्टर है, आपको लगेगा ये क्या बता रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। जिस दिन आप इस तरह से सोचना शुरू कर देंगे तब आपके लिए कई सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां फिल्टर आउट हो जाएगी। आज भी आप देखेंगे मेजोरिटी जो इन्वेस्टर हैं अपने पोर्टफोलियो में क्या रखते हैं, H D F C bank या येस बैंक रखेंगे शायद, या कोई अगर आप देखिए कोटक बैंक रखेगा, हिंदुजा यूनिलीवर रखेगा, I T C रखेगा, अच्छी कंपनियां हैं डेफिनेटली। मल्टी बैगर नहीं बनेगी, बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, यहाँ से उनको 10 गुना होना बहुत ही मुश्किल है, इम्पॉसिबल नहीं है, मुश्किल है। तो ये पहला फैक्टर है मार्केट कैप। दूसरा फैक्टर दोस्तों है वो है एड्रेसेबल मार्केट, जहां पे कंपनी काम कर रही है वो कितना बड़ा मार्केट है। दोस्तों जाने माने इन्वेस्टर है विजय केडिया, उनका एक स्टेटमेंट है, fish in a ocean is far better than crocodile in a pond. अगर आपका जो क्रोकोडाइल है वो पाउंड में है, उस पाउंड का तो सबसे बड़ा वो अगर आप देखें एनिमल है, पर पाउंड ही छोटा है तो क्रोकोडाइल अगर आप देखें स्टार्व टू डेथ हो जाएगा अगर उसके खाने के लिए कोई भी वहां पे मछलियां नहीं रहेगी। बट अगर आप छोटी मछली है बड़े ओशन के अंदर, तो हम जानते हैं ओशन की साइज कितनी बड़ी होती है, तो उस मछली के लिए तो उस ओशन में कहीं पे भी घूमना अगर आप देखें पॉसिबल होता है। तो यही होता है एड्रेसेबल मार्केट के। अगर मेरी छोटी मछली, मेरा छोटा मार्केट कैप और एक एक्सपोनेंशियली ग्रोइंग एड्रेसेबल मार्केट है तो मेरी कंपनी मल्टी बैगर बनेगी। अगर मैं ही मार्केट हूँ, जो कंपनी है वो अपने सेक्टर का 90% लीडरशिप रखता है और वो मार्केट भी ग्रो नहीं कर रहा है, तो फिर वहाँ से ग्रोथ ही नहीं आएगी। अगर ग्रोथ ही नहीं आएगी, एड्रेसेबल मार्केट ही नहीं बढ़ेगा, तो आपका शेयर का भाव जो आप ट्रैक करते हैं वो क्यों बढ़ेगा? तो एड्रेसेबल मार्केट पे ध्यान दीजिए। इसके लिए आपको थोड़ा डेटा चेक करना पड़ेगा, अलग-अलग रिसर्च पढ़नी पड़ेगी, मार्केट में जाना पड़ेगा कि एड्रेसेबल मार्केट जहाँ पे कंपनी काम करती है उसके प्रोडक्ट को भी समझना पड़ेगा कि यहाँ पे कंपनी कैसे अपने एड्रेसेबल मार्केट को एक्सपांड भी कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। दोस्तों तीसरा जो मेरा फैक्टर है, पहला पी, वो है पॉपुलैरिटी। दोस्तों एक रिच डैड पुअर डैड नाम की बुक है, उसका एक वाक्य है, Popular is rarely profitable. Business के टर्म में उन्होंने बात की है, बस शेयर में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जो चीज़ें पॉपुलर हो चुकी है, जो शेयर कंपनियां पॉपुलर हो चुकी है, वो रेयरली प्रॉफिटेबल होती है। दोस्तों, किसी भी कंपनी का शेयर का भाव दो तरह से बढ़ सकता है। एक है आपका ईपीएस, ईपीएस बढ़ेगा तो शेयर का प्राइस उसको फॉलो करेगा। दूसरा है पी एक्सपांशन, और जब ये दोनों के दोनों चीज़ें एक साथ होती है, मेरा ईपीएस भी बढ़ रहा है और मेरा जो पी है वो भी एक्सपांड हो रहा है, तो मेरा मल्टी बैगर शेयर निकलता है। दोस्तों, ये पी एक्सपांशन क्या है? ये आपका है शेयर जो अननोन है वो नोन बनता है, पॉपुलर बनता है, तो वही बेसिकली पी एक्सपांशन है। तो जिस कंपनी का पी एक्सपांशन हो चुका है, जिसकी पॉपुलैरिटी अच्छी खासी मार्केट में है, सबको पता है ये कंपनी क्या करती है, इसका बिजनेस क्या है। 300 एनालिस्ट उसको रोजाना ट्रैक करते हैं, हमारे बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल वाले उसके बारे में चर्चा करते रहते हैं। तो समझ लीजिए कि ये पॉपुलर कंपनी है, यहाँ पे लॉन्ग टर्म में वेल्थ बनना मुश्किल है, इम्पॉसिबल तो कुछ नहीं होता है मार्केट में। तो ये भी आपको हम्बली मानना ही पड़ेगा। आप कभी भी गलत हो सकते हैं, हम भी कभी भी गलत हो सकते हैं, बट आइडल सिचुएशन में ज़्यादा पॉपुलर कंपनियां प्रॉफिटेबल नहीं होती है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। दोस्तों, कुछ कंपनियों के नाम आपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये कुछ पॉपुलर कंपनियां आज का डेट में मार्केट में है। पॉपुलैरिटी आप कैसे पता कर सकते हैं? कितने नंबर ऑफ यूनिक शेयर होल्डर हैं वो आप चेक कीजिए किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले। यस बैंक नाम की एक कंपनी है, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है बाय और सेल का, सिर्फ एग्जांपल की तरह हम बात कर रहे हैं। यस बैंक में 63 लाख यूनिक शेयर होल्डर हैं, 63 लाख यूनिक शेयर होल्डर। दोस्तों, यहाँ से ये 63 लाख शेयर होल्डर एक साथ 5 गुना 10 गुना रिटर्न बना यस बैंक के शेयर से मुश्किल है, बहुत ही मुश्किल है। और हमारे ट्विटर पे कई सारे ज्ञानी लोग बैठे हुए हैं जो कहते हैं यस बैंक का शेयर वापस जाएगा 300 रुपये। तो दोस्तों, वहाँ पे फिर से आता है हमारा पहला फैक्टर मार्केट कैप। जो मार्केट कैप इसका 5 साल पहले था, जब यहाँ पे ये पूरा एडजस्टमेंट नहीं हुआ था, वो मार्केट कैप और अब के मार्केट कैप में बड़ा डिफरेंस है। उस समय पे शेयर होल्डिंग, शेयर कैपिटल कम था, अब शेयर कैपिटल मल्टीफोल्ड बढ़ चुका है। तो मार्केट कैप आज की डेट में तकरीबन अस्सी हज़ार करोड़ का है। तो वहाँ से अगर आप देखें 27 का शेयर का भाव 300 जाने के लिए ये अस्सी हज़ार करोड़ का मार्केट कैप 8 लाख करोड़ पहुँचना पड़ेगा। आप इसको एक्सिस बैंक या कोटक बैंक से भी बड़ी कंपनी सोच रहे हैं तो फिर आपको अपने सोच पे थोड़ा ध्यान देना चाहिए। टाटा स्टील में 47 लाख शेयर होल्डर हैं, आइडिया में 45, आईआरएफसी जो रिसेंटली पॉपुलर हुआ है उसमें भी 45 लाख शेयर होल्डर है। तो इतने सारे शेयर होल्डर, क्या ये लोग एक साथ वेल्थ बना सकते हैं? मुश्किल होता है, पॉपुलर हार्डली प्रॉफिटेबल होता है। तो पॉपुलैरिटी पे ध्यान दीजिए। आपको अगर वेल्थ क्रिएट करनी है, आपको लेस, अगर आप देखें चूजन पाथ पे ही जाना पड़ेगा जहां पे कोई नहीं जा रहा है, जिस कंपनी के बारे में किसी को नहीं पता है, उस पर आपको फोकस करना पड़ेगा। और वो कंपनियां कहाँ मिलेगी, तो वो आपको इस चैनल पे मिलेगी, investment mantra चैनल पे मिलेगी। यमुना सिंडिकेट के बारे में हमने चर्चा की, आप आज भी देखेंगे उसके शेयर होल्डर बहुत ही कम है, लोगों के बारे लोगों को उसके बारे में पता भी नहीं है। तो ऐसी कंपनियां हम यहाँ पे आपके लिए लेके आते हैं जो पॉपुलर नहीं है। तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पॉपुलैरिटी पे ध्यान दीजिए, आपको पॉपुलर शेयर में निवेश नहीं करना है। दोस्तों मेरा तो ये एक बड़ा फैक्टर रहता है, पाँच लाख से ऊपर का अगर नंबर ऑफ शेयर होल्डर है तो मुझे सुनना ही नहीं है। कंपनी क्या करती है, उसका बिजनेस क्या है, उसका प्रोडक्ट क्या है, इतनी ग्रोथ उतनी ग्रोथ, जो भी आपको कहना है आप मान लीजिए मैं निवेश नहीं करूंगा। पाँच लाख से ऊपर share holder no go zone है मेरे लिए। चौथा फैक्टर है वो है पीयर। कंपनी जो बिजनेस कर रही है उस बिजनेस के दूसरे लोग कौन हैं, वहाँ पे कौन-कौन उनके कंपटीटर है, उसके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है निवेश करने से पहले। ये हर चीज़ें आपको निवेश करने से पहले देखना है, बाद में नहीं। पीयर कौन है, वो कैसे काम कर रहे हैं, उनका मार्केट शेयर कितना है, क्या एड्रेसेबल मार्केट इनफ है सारे के सारे पीयर्स को ग्रो करने के लिए, क्या पीयर बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है या वो अगर आप देखें तो थोड़ा अगर आप देखें बिजनेस पे फोकस उनका नहीं है, क्या ये कंपनी जिसमें आप निवेश करना चाहते हैं वो पीयर के साथ कम्पीट कर पाएगी, मार्केट में रेपुटेशन कितनी है इस कंपनी की और पीयर के प्रोडक्ट की या सर्विस की, ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे एड्रेसेबल मार्केट भी एक साथ आता है कि अगर आपका मार्केट ही बहुत ही बड़ा है, जैसे कि हम mutual fund के बारे में चर्चा करें, mutual fund इंडस्ट्री साठ लाख करोड़ की कंपनी है, forty seven A M C currently mutual fund में है, मतलब ये सारे पीयर हैं एक दूसरे के। फिर भी हम कहते हैं mutual fund में ग्रोथ आएगी, इनकी कंपनी में ग्रोथ आएगी, क्योंकि एड्रेसेबल मार्केट अनलिमिटेड है और वो ग्रो भी हो रहा है तकरीबन पंद्रह परसेंट के सी ए जी आर से। तो बड़ा मार्केट तो बहुत सारे पीयर भी काम कर सकते हैं, बट मार्केट ही छोटा है। जैसे कि अगर आप देखें तो वहाँ पे ग्रो करना मुश्किल होता है छोटे मार्केट के अंदर, कई सारे ऐसे आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। तो पीयर के साथ आपको फोकस करना है कि पीयर के सामने क्या आपकी कंपनी कम्पीट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। और दोस्तों आखिरी में जो हमारा फैक्टर है वो है प्रॉफिट। ईपीएस भी आप कंसिडर कीजिए या प्रॉफिट कीजिए। प्रॉफिट कमा रही है कि नहीं कंपनी, वो भी देखना है। लॉस मेकिंग कंपनी में निवेश नहीं करना है। मे बी अगर लॉस मेकिंग भी है तो क्या फ्यूचर में प्रॉफिट कमाएगी, और प्रॉफिट कमाना भी इनफ नहीं है। दोस्तों मार्केट जो करंटली भाव दे रहा है वो करंट प्रॉफिट के हिसाब से दिख रहा है। तो अगर भाव को बढ़ना है, मार्केट कैप को बढ़ना है, तो उसके साथ हमें प्रॉफिट को भी बढ़ाना पड़ेगा। तो क्या कंपनी प्रॉफिट बढ़ाने के लिए कोई स्टेप ले रही है, प्रॉफिट बढ़ सकता है या नहीं बढ़ सकता है, प्रॉफिट मार्जिन कितना है। ये सपोज आपका रेवेन्यू है उस पर करंटली कंपनी दस परसेंट प्रॉफिट प्रॉफिट कमा रही है, तो क्या ये कंपनी सेम रेवेन्यू पे पंद्रह परसेंट प्रॉफिट कर सकती है? तो प्राइसिंग पावर है कंपनी के पास, प्रॉफिट प्राइसिंग पावर ये सब साथ साथ में चलते हैं। तो मुझे प्रॉफिट बढ़ाना है, प्रॉफिट बढ़ाने के लिए एड्रेसेबल मार्केट बड़ा होना चाहिए। मेरे कंपनी का अगर आप देखें तो प्रोडक्ट अच्छा होना चाहिए, पीयर के साथ कंपनी कम्पीट करने का अगर आप देखें पोटेंशियल रखनी चाहिए। ये सारे के सारे फैक्टर एक साथ आने चाहिए, तभी आपका प्रॉफिट बढ़ेगा। तो प्रॉफिट ग्रोथ सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ईपीएस कह लें या प्रॉफिट कर लिए, इवेंचुअली 10-15 साल में प्रॉफिट जो करेगी वही कंपनी वेल्थ बना करेगी। प्रॉफिट ग्रोइंग होना चाहिए। एक लेवल पे जब प्रॉफिट स्टेबल हो जाता है तो फिर जो आपका पी एक्सपेंशन है वो फिर धीरे धीरे अगर आप देखें पी कॉन्ट्रैक्शन में बदल जाता है, क्योंकि लोग ग्रोथ में निवेश करते हैं, स्टेबल बिजनेस में किसी को निवेश नहीं करना है, डिग्रोइंग बिजनेस में किसी को निवेश नहीं करना है। लोग फ्यूचर देख के निवेश करते हैं। पीई फ्यूचर के लिए ही मिलता है। आपके पास में अगर आपने अच्छा खासा प्रॉफिट किया है, आपने पास में अगर आप देखें मल्टीफोल्ड रिटर्न बनाया है, बहुत ही अच्छी बात है। आगे नहीं बनेगा तो पी एक्सपांशन नहीं होगा, पी एक्सपांशन नहीं होगा तो फिर आपका शेयर नीचा जाएगा। तो ये हमारा बेसिक MAP Factor है दोस्तों, इसको आप ध्यान में रखिए, इंप्लीमेंट कीजिए। हर एक कंपनी के सिलेक्शन में आपको मैप पे फोकस करना है, शेयर को नहीं देखना है। ये बात आप ध्यान में रख के निवेश करेंगे तो लॉन्ग टर्म में आपको ही बेनिफिट होगा। तो दोस्तों आशा करते हैं इस वीडियो से आपको वैल्यू मिली और आप अपने इन्वेस्टमेंट में भी इस अप्रोच को फॉलो करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली है, कुछ इंपॉर्टेंट सीखना मिला, सीखना मिला है, तो मैं अनुरोध करना चाहूँगा आपसे कि वीडियो को आप एटलीस्ट तीन अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। सोशल मीडिया पे भी आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों फिर से अनुरोध रहेगा आप सभी से कि यहाँ तक आके अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल फ्री है। Thank you for watching. जय हिंद, जय महाकाल।